नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती की और यहाँ पर एक बात करने वाले हैं नोटिफिकेशन की कि आखिर नोटिफिकेशन कब आने की संभावना है। क्योंकि 14 नवंबर के न्यूज़पेपर में एक महत्वपूर्ण खबर जो है वह लेखपाल से जुड़ी हुई आई है, इस पर मैं आज आप लोगों से बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं सुधांशु और आप देख रहे हैं बेसिस ki Pathshala. सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि हम लोग इस न्यूज़ को पता नहीं कब से सुनते चले आ रहे हैं कि सात हज़ार आठ सौ बयासी लेखपाल की भर्ती की जाएगी, उसका विज्ञापन जल्दी जारी होगा, इसकी प्रक्रिया शुरू की जाएगी, नवंबर में इसका एग्जामिनेशन लिया जाएगा, तरह तरह की बातें। और आयोग ने क्या किया था, आयोग ने अपने कैलेंडर में भी कह दिया था कि नवंबर में हम इसका जो एग्जामिनेशन है वह लेंगे। और नवंबर जो है वह आधा बीत गया, आज पंद्रह नवंबर की डेट है और आधा नवंबर नवंबर हमारा बीत चुका है और अभी तक लेखपाल को लेकर कोई भी जानकारी नहीं आई है। lekhpal vacancy कब आएगी इसको लेकर कोई जानकारी नहीं आई है। ऊपर से एक नई खबर जो है वह हमारे पास आ गई है। वो उस नई खबर पे चलते हैं कि आखिर वह नई खबर क्या है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि मुख्य सचिव ने एक फरमान जारी कर दिया कि भैया लेखपालों की पदोन्नति जल्दी करिए, लेकिन इस फरमान के बाद भी लेखपालों की पदोन्नति जो है वो नहीं हो पा रही है। यहाँ पर देखिए साफ लिखा है कि 2017-18 से पदोन्नति नहीं, तय सीमा भी बीत चुकी है। तो यहाँ पर देखिए मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी ने यह कहा कि भैया जल्दी से जल्दी इन पदोन्नति को निपटारा किया जाए जिससे नई वैकेंसियां आ सकें। और यहाँ पर आप देखेंगे कि 31 अक्टूबर तक पदोन्नति का कार्य जो है वह पूरा करा जाना था कि यहाँ पर 31 अक्टूबर तक कार्य पूरा कर लिया जाए, उसके बाद पदोन्नति जो है वह कर लिया जाए। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर साफ लिखा हुआ है कि लगभग 2500 जो राजस्व निरीक्षक के पद हैं वह रिक्त हैं। सोचिए 2500 राजस्व निरीक्षक, जिन्हें सामान्य तौर पर राजस्व निरीक्षक जिन्हें सामान्य तौर पर कानूनगो भी कहा जाता है, कानूनगो भी कहते हैं। अब सोचिए 2500 कानूनगो के पद जो हैं वह खाली हैं। कानूनगो के नीचे होता है लेखपाल, यहाँ होता है लेखपाल। अब लेखपाल जो है वह कानूनगो बनेंगे। सोचिए 2500 लेखपालों को कानूनगो की पद जो है वो दिए जाने हैं। साथ ही साथ यह दिया है कि 21-22 में अगर पदोन्नति होती है तो 590 राजस्व निरीक्षक जो है वो नया तहसीलदार बन जाएंगे। इसका मतलब 2500 प्लस 590, इसको आप जोड़ेंगे तो 9 1 3100 जो सीट है वह कानूनगो की खाली हो जाएगी। और हमारे पास जो है यहाँ पे साफ लग रहा है कि जो 3190 सीटें कानूनगो की खाली होंगी, उस कानूनगो की सीटों को भरने के लिए कौन आएंगे? लेखपाल आएंगे।
इसका मतलब हमारे पास जो सात हज़ार आठ सौ बयासी सीट खाली है, जिसकी वैकेंसी की बात कब से चल रही है, इसमें इकतीस सौ नब्बे और जुड़ जाएंगे तो दो नौ आठ सत्रह, आठ एक नौ एक दस, सात तीन दस और एक ग्यारह, ग्यारह हजार बहत्तर सीटें जो हैं वह वैकेंसी यहाँ पर आ जाएगी। इसका मतलब कह सकते हैं कि लगभग ग्यारह हजार, अगर यह पदोन्नति की कार्यवाही जल्दी से जल्दी हो जाती है तो ग्यारह हजार लोग जो हैं वह नए पद पे ज्वाइन होंगे। इस तरीके से हम यह देख सकते हैं कि बहुत जल्दी यह वैकेंसी आ सकती है, लेकिन नोटिफिकेशन कब आएगा इसको लेकर क्या कहा जाए, क्योंकि आयोग जो है इतना धीमे कार्य कर रहा है कि क्या बताया जाए। और कहीं ना कहीं ट्रिपल सी का मैटर भी फंसा हुआ है कि भैया ट्रिपल सी चाहिए कि नहीं चाहिए, क्योंकि 2015 की जो वैकेंसी थी उसमें ट्रिपल सी नहीं चाहिए था, वहां पर केवल ट्वेल्थ पास चाहिए था। लेकिन यहाँ पर चूंकि अब बहुत ज़्यादा कंप्यूटर काम बढ़ चुका है, ऐसे में ट्रिपल सी की रिक्वायरमेंट तो होनी ही चाहिए। और मुझे लग रहा है इसी को लेकर नोटिफिकेशन जो है इस समय फंसा हुआ है। साथ में इस पदोन्नति ने भी यह कर दिया है कि भैया कितनी वैकेंसी हम निकालें, सात हज़ार आठ सौ बयासी निकालें कि ग्यारह हज़ार बहत्तर निकालें। इसलिए आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहिए, बाकी आयोग जब वैकेंसी निकालेगा तब निकालेगा, लेकिन अपनी पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि जब भी वैकेंसी आएगी एक डेढ़ महीना के अंदर एग्जामिनेशन वह लेने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो यह एक कंडीशन को आप समझ लीजिए कि भैया जल्दी से जल्दी यहाँ पर वैकेंसी जो है वह आए और जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं वो अच्छे से एग्जामिनेशन दे दें। तो आज के इस वीडियो में यही सब बातों पे मैं आपसे बात करना चाहता था। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। और मैं शुरू करने वाला हूँ 500 क्वेश्चंस की ग्रामीण परिवेश की श्रृंखला, जिसमें मैं 500 क्वेश्चन जो है ग्रामीण परिवेश के आप लोगों को करवाऊंगा। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।